preity prerna चैनल की शुरुआत मैंने की थी अपना कॉन्फिडेंस आप लोगों के साथ शेयर करके, लेकिन आज ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां लाखों लोग अपना कॉन्फिडेंस हमारे साथ शेयर कर रहे हैं एंड I feel privilege कि ये सभी रिजल्ट्स मैं आपके साथ शेयर कर पा रही हूँ। ये वो प्राउड मेंबर्स हैं preity prerna फैमिली के जिन्होंने रेमेडीज़ पर विश्वास किया, उन्हें एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो किया जैसे बताया गया, कोई डाउट नहीं किया और नतीजा आपके सामने है। ये बिफोर आफ्टर उन्होंने खुश होकर मेरे साथ शेयर किए हैं, मैंने क्यूरेट नहीं किए हैं। अब आप समझ सकते हैं कि क्या मैजिक मैं यहाँ शेयर करती हूँ। इसीलिए प्लीज़ रेमेडीज़ को ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और फिर देखिए ये क्या मैजिक आपके लिए करते हैं। preity prerna का परिवार कभी भी आपसे नहीं कहता है कि आप डर्मेटोलॉजिस्ट के पास मत जाइए, बस इतनी सी हिदायत देता है कि अगर आपको hair fall हो रहा है, हेयर रीग्रोथ नहीं हो रही है, तो एक बार इन रेमेडीज़ को अपने लिए डेफिनेटली ट्राई कीजिए और उसके बाद भी अगर आपको फ़र्क नहीं मिलता है तो डेफिनेटली डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए। It's very important. अगर आप अपने hair fall को रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं, हेयर रीग्रोथ देखना चाहते हैं, बालों को लंबा करना चाहते हैं, तो आज के वीडियो आपके लिए कमाल कर सकती है। अगर तैयार है तो आइए जानते हैं क्या है वो तरीके। preity prerna के परिवार के प्रत्येक सदस्य का उनके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत पॉजिटिव हैं। आप लोगों के खूबसूरत से कमेंट्स पढ़ के I am always on cloud nine. Thank you मेरा दिन बहुत खूबसूरत बनाने के लिए, दिल से आभार, दिल से शुक्रिया, बहुत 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 सारा प्यार। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि जाइए चैनल को चेकआउट कीजिए कि क्या कमाल के diy remedies मैं यहाँ शेयर करती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके परिवार बहुत खुश है। आप भी हिस्सा बन सकते हैं। लाल रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगे। और अगर आपको ये प्रस्तुति पसंद आ जाती है तो कभी भी लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। क्या करना है सब कुछ बताने वाली हूँ, लेकिन सबसे पहले की ingredient बता दूं ताकि आप लोग किसी भी प्रकार से कंफ्यूज ना रहें, डाउट में ना रहें और अच्छे से विश्वास करके इसको ट्राई कर सकें। हमारा की ingredient जिसके बारे में आज मैं बात कर रही हूँ वो है प्याज का रस। नहीं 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 जाइएगा मत, I know पिछली बार बहुत ज़्यादा hair fall हुआ था ना, इसीलिए आज मैं आपको ना सिर्फ ये बता रही हूँ कि प्याज का रस आपको कैसे इस्तेमाल करना है, अपितु ये भी समझा रही हूँ कि आपका हेयर scalp, आपका scalp कैसा है उसके हिसाब से आप कौन सी वाली रेमेडी फॉलो करें। हेल्पफुल होगा ना, बहुत हेल्पफुल होने वाला है, इसलिए ध्यान से सुनना, एक बार ट्राई करके देखना, ना मिले रिजल्ट उसके बाद तो गाड़ी चली रही है ना, आगे भी चलती रहेगी। तो जल्दी से शुरू करते हैं, आपके हेयर scalp के हिसाब से आपको क्या करना है। सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ उन हेयर scalp की जो कि काफ़ी ज़्यादा फ्लेकी रहते हैं, यानी कि पपड़ी जम जाती है, डैंड्रफ बार बार आता रहता है, ड्राई हो जाता है scalp. इनफैक्ट कुछ लोगों का ऑयली भी हो जाता है और फ्लेकी भी हो जाता है, तो उसकी वजह से वो पपड़ी ना लिटरली ऐसे चिपक जाती है। आपका scalp ऐसा है तो ये वाली रेमेडी आपको कैसे ट्राई करनी है।
आपको लेना है सबसे पहले प्याज का रस, जिसको निकालना बहुत आसान होता है। आप ग्राइंडर में पेस्ट कर सकते हैं, आप कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन उसमें रोना थोड़ा सा ज़्यादा होगा ना, इसलिए ग्राइंडर में आप इसको पीस लीजिए और उसके बाद छान कर दो बड़े चम्मच प्याज का रस ले लीजिए। इसको स्टोर नहीं कर सकते हैं, हर बार आपको फ्रेश ही निकालना पड़ेगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है। डन। दो बड़े चम्मच प्याज का रस, इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच कोकोनट ऑयल। अब एक बात ध्यान से सुनिए, कोकोनट ऑयल कॉमेडोजेनिक होता है, यानी कि पोर्स में जमा हो जाता है। घबराने वाली बात नहीं है, अच्छे से वॉश करेंगे तो कभी भी कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अगर आपको पपड़ी जमी रहती है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, तो आप कोकोनट ऑयल में इसको लीजिए, अच्छे से मसाज कीजिए बालों में, एक पतली बारीक सी कंघी लीजिए और उससे आप एकदम से इसको you know हल्के से, आपने आपको चुभाना नहीं है, तकलीफ नहीं देनी है, जस्ट अच्छे से ब्रश कीजिए। जब आप ब्रश करेंगे आपको कंघी में दिखेगा कि सारे के सारे फ्लेक्स निकल चुके हैं और जो भी डिकॉक्शन आपने अपने रूट्स पे लगाया था वो पूरी की पूरी लेंथ में इक्वली मिल जाएगा। पूरे scalp पर ब्लड का सर्कुलेशन आएगा और आपका जो hair fall हो रहा है वो सबसाइड हो जाएगा, फ्लेकीनेस जो scalp में है वो चली जाएगी और हेयर रीग्रोथ को फिर कौन रोक सकता है, आप बताइए ना, आप ना मैं। ये रेमेडी आपको बहुत अच्छी हेल्प दे सकती है अगर आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही थॉटफुल होकर बिना डरे ट्राई करेंगे। बहुत सारे लोग प्याज के रस से डरते हैं क्योंकि उनको बहुत सिवियर hair fall हुआ हुआ है जब भी उन्होंने लास्ट ट्राई किया है। पहली बार ट्राई किया है, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, हमें समझ नहीं आता, रूट्स एकदम से कंफ्यूज हो जाते हैं, इतना स्ट्रॉन्ग चीज़ आई है। बट ग्रेजुअली जब आप इसको second time third time try करेंगे, आपके बाल इसके लिए बहुत अच्छा रिवर्ट करेंगे। Scalp quality number two, that is dry scalp. अगर आपका scalp बिल्कुल सूखा रहता है, मतलब इतना ड्राई हो जाता है कि खुजली करने पे आप खून तक निकाल देते हैं, इस लेवल की ड्राइनेस आपके scalp पर है, तो आपको दो बड़े चम्मच प्याज का रस, जैसा कि मैंने आपको बताया कैसे आपको एक्सट्रैक्ट करना है, इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच हनी यानी कि शहद। बाल सफ़ेद नहीं होते हैं, मैंने बहुत डिटेल में आपको बताया है कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो प्रोड्यूस होता है हनी के ऑक्सीडेशन से, वो इतनी कम मात्रा में होता है कि वो कुछ भी ब्लीच नहीं कर सकता, बाल तो बहुत दूर की बात है। इसलिए बिल्कुल डाउट नहीं रखना, अच्छे से मिक्स करना है ताकि वो एकसार हो जाए। और उसके बाद जैसे आप कंफर्टेबल हैं, कॉटन से, हाथ से, सिर्फ जड़ों में इसको अप्लाई करते जाना है। जब आप इसको जड़ों में डिपॉजिट कर दें, कंघी करने की गुस्ताखी मत कीजिएगा, ये सिर्फ एक ह्यूमेक्टेंट है और जो प्याज है वो आपके जड़ों पर काम कर रहा है, नए फॉलिकल्स को उगने में हेल्प कर रहा है। वो फॉलिकल्स जो बेबी हेयर तो बनते हैं लेकिन बड़े नहीं हो पाते, उनको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। आपके बालों में जो डीएचटी होता है, जो कि you know एक हार्मोन होता है जो कन्वर्ट होता रहता है और हेयर को बढ़ने से रोकता है, उस कन्वर्जन को रोकता है, जिसकी वजह से आपको hair growth हो जाती है। ज़्यादा समझने की आवश्यकता नहीं, बस इतना समझिए कि ये जो मिक्सचर है ये आपके बालों में बहुत अच्छी ग्रोथ देता है।
इसीलिए बिना शक के, बिना डाउट के दोनों की चीज़ें होती हैं। बट कहने का मतलब है पूरी, पूरे बिलीफ के साथ इसको ट्राई कीजिए और ये आपके ड्राई scalp को भी क्योर करेगा क्योंकि हनी का इस्तेमाल हो रहा है और जो hair growth आप देख रहे हैं वो भी आपको दे रहा है। है ना कमाल की चीज़। scalp टाइप नंबर थ्री, अगर आपके बाल ना तो ऑयली है ना तो ड्राई है, बिल्कुल हेल्दी है, बस hair growth नहीं हो रही है, सब कुछ बढ़िया है, पर हम चाहते हैं बाल लंबे हो, बालों की ग्रोथ रुक गई है, डेंसिटी उतनी की उतनी है, बहुत सारी रेमेडीज ट्राई कर ली है, तो आपको एक मैं इतना स्ट्रॉन्ग तरीका बता रही हूँ कि अगर आपने इसको एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो कर लिया तो वापस आके लिखेंगे प्रेरणा पहले क्यों नहीं बताया। बताया मैंने कई बार, आप ध्यान नहीं देते ना, पर इट्स ओके, मैं दोबारा से बता रही हूँ। आपको एक पैन में लेना है एक कप पानी और इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच नाइजेला सीड्स यानी कि कलौंजी के बीज। प्याज के बीज अलग होते हैं, काला तिल अलग होता है, कलौंजी के बीज अलग होते हैं। तो अपनी ग्रोसरी स्टोर में जाके ज़रा गुफ्तगू कीजिए भैया से कि भैया ज़रा कलौंजी दिखाइए, वो आपको दिखाएंगे, फिर कहेंगे ज़रा काला तिल दिखाइए, ज़रा प्याज के बीज दिखाइए, और फिर जब आपको इत्मीनान हो जाए कि भैया कलौंजी ही है, वो लेकर आइए। नहीं हो सके तो बेस्ट वे है इसके बारे में पढ़िए। जब पढ़ते हैं तो समझ में आता है, डिस्टिंग्विशेबल फीचर्स मिलते हैं और हम आसानी से परचेज कर पाते हैं। नहीं तो लिंक सारे के सारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने लिए परचेज कर लीजिए। नाइजेला सीड्स के बारे में अगर मैं कुछ कहना चाहूँ तो आप सभी जानते हैं कि मैं रुकती नहीं हूँ फिर, पर नाइजेला सीड्स के बारे में तो आप बोलेंगे तो आप भी नहीं रुकेंगे, क्योंकि इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपके बालों को बढ़ने में हेल्प करती हैं। कोई भी समस्या आपके scalp में है, मार्क माय वर्ड्स, कोई भी समस्या आपके scalp में है, बालों में है, ये उसको सॉल्व कर सकता है। एड्रेस नहीं कर रहा है, सिर्फ उसको जाके बता नहीं रहा है कि ओके आप परेशानी है प्लीज चले जाइए, ये उसको सॉल्व करता है कि वो वापस भी ना आए। इतना स्ट्रांग होता है नाइजेला सीड्स का डिकॉक्शन या उसका पेस्ट जो भी आप बनाएं। यहाँ पर इसको आप अच्छे से खौला लेंगे जब तक कि ये अप्रॉक्सीमेटली दो से तीन बड़े चम्मच ना रह जाए। That's it. अगर आप चाहते हैं कि हम ज़्यादा बना के रख लें तो कर सकते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइए, एक बॉटल में स्टोर करके रख दीजिए। हर बार जितनी बार आपको ट्राई करना है, दो बड़े चम्मच आपने प्याज का रस लिया है, बस एग्जैक्टली आपको इसी में दो बड़े चम्मच या एक बड़ा चम्मच आप इसमें नाइजेला का ये जो आपने डिकॉक्शन बनाया है ये डाल दीजिए, इसको मिक्स कीजिए और अपने बालों में लगाइए। जितनी बार ऑयलिंग कर रहे हैं ना, उसके बाद सर्द होने से दो घंटे पहले इसको अच्छे से अपने scalp पे लगा लीजिए। सिर्फ scalp, लेंथ पे ज़रूरत ही नहीं है, फ्रिज आ जाता है बल्कि लेंथ में लगाने से, तो सिर्फ scalp पे लगाइए और फिर देखिए आपके बालों को बढ़ने से कौन रोक सकता है, कोई भी नहीं। दो स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ें आप यूज़ कर रहे हो जो कि बालों के लिए, ग्रोथ के लिए इस्तेमाल होती हैं, ये आपको डेफिनेटली बहुत अच्छी ग्रोथ देगा। पहले बिफोर क्लिक कर लेना, पहले बता रही हूँ, बिफोर क्लिक करके रख लो, इस रेमेडी को स्टार्ट करना शुरू कर दो और उसके बाद जब बाल लंबे हो जाए तो आफ्टर क्लिक करके मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अनियन जूस को ट्राई करने का तरीका नंबर चार, जो कि हर कोई अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है, आपका scalp टाइप चाहे जैसा भी है, अगर आप अपने बालों को जल्दी बढ़ाना चाहते हैं, नंबर थ्री में भी तो वही बताया था। देखिए नंबर थ्री में है स्टेडी ग्रोथ। ग्रोथ तो डेफिनेटली होगी और बहुत ही स्टेडी होगी, मतलब ना फास्ट ना स्लो, बिल्कुल बढ़िया जैसे आपका मेटाबॉलिज्म है वैसी ग्रोथ होगी। लेकिन नंबर फोर उन लोगों के लिए है जिनको फास्टर ग्रोथ चाहिए। अभी दो महीने बाद भैया की शादी है, बाल तो लंबे करने हैं, क्या करें तो ये करें। आप लोगों को अगेन दो बड़े चम्मच लेना है onion juice और इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच जिंजर जूस, यानी कि अदरक का जूस। जी हाँ, वही तीखा जो गले में लगता है जब गला खराब होता है, यही तीखा जूस जब आपके बालों में जाएगा ना तो ब्लड के सर्कुलेशन को अपने आप वहां बुलाएगा और जैसे भी आपका मेटाबॉलिक ग्रोथ है बालों की, जितना भी आपका शरीर अलाउ करता है, उससे कहीं ज़्यादा ग्रोथ आपको मिलती है। लेकिन पहले ही बता रही हूँ, it's a very strong remedy, very very strong remedy. दो स्पाइसेस का आप इस्तेमाल कर रहे हो अपने बालों के लिए, इसीलिए इसको डाइल्यूट करना बहुत आवश्यक है। तो दो बड़े चम्मच आपने यहाँ प्याज का रस लिया है, दो बड़े चम्मच आपने जिंजर जूस लिया है और दो बड़े चम्मच आप यहाँ पानी का लेंगे। अगर गुलाब जल ले सकें तो बहुत बढ़िया, ये उन लोगों के लिए स्पेसिफिकली ज़्यादा अच्छा है जिनके यहाँ हार्ड वाटर आता है, तो आप गुलाब जल भी ले सकते हैं। अदरवाइज नॉर्मल पीने का पानी लीजिए, इसको डाइल्यूट करके कॉटन की हेल्प से अब अपने scalp पर अप्लाई कीजिए। आप देखेंगे कि आपके बालों की ग्रोथ जो भी नॉर्मली है उससे कहीं ज़्यादा हो जाएगी। लेकिन ये रेगुलरली और हर रोज़ इस्तेमाल करने वाली चीज़ नहीं है, इसीलिए आप इसको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करेंगे, तब तक इस्तेमाल करेंगे जब तक कि आपको अपनी you know desired length ना मिल जाए, और उसके बाद एक से दो महीने का गैप लेंगे। जी हाँ, it's a very strong remedy. बालों को वापस से नॉर्मलाइज होने में समय लगता है, इसीलिए हेयर फास्टिंग इन रेमेडीज़ के साथ बहुत आवश्यक है। तो आप हमें अवश्य नीचे लिखकर बताइए कि आपका scalp टाइप कैसा है, आप कौन सी वाली रेमेडी अपने लिए फॉलो करने वाले हैं। डेट मेंशन कीजिए, बिफोर क्लिक कीजिए और शुरू कर दीजिए रेमेडी। जब रिजल्ट्स मिले तो वापस इस वीडियो पर आना बिल्कुल मत भूलिएगा। सेव कर लीजिए इस वीडियो को कि वापस आके बताना है रिजल्ट्स कैसे रहे, आपको रिजल्ट्स मिले नहीं मिले, आप खुश हुए दुखी हुए, जैसा भी आपका एक्सपीरियंस रहा ज़रूर आके शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म सिर्फ हमारे रिजल्ट्स के लिए नहीं बल्कि हमारे एक दूसरे के एक्सपीरियंस के लिए भी है। हम सभी यहाँ से बहुत कुछ सीख रहे हैं। बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आप लोगों के एफर्ट्स के लिए। मैं ऐसे ही एफर्ट्स करते रहूँ तो प्लीज़ मुझे प्रोत्साहित कीजिए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए जो बताया गया है उन रेमेडीज़ को फॉलो कीजिए and make the most of them. Lots of love, take care. तो आइए जानते हैं क्या है वो तरीके।
फिल्मों में ना ऐसे थर्माकोल लगता है ताकि you know ऐसा रिफ्लेक्शन आए एंड अच्छा अच्छा मेरा फर्श मेरा वो बना हुआ है, इट्स अ रिफ्लेक्शन ब्यूटीफुल।